आपको पिछले वीडियो में बताया कि AVN होता क्या है आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि इसके लिए हम क्या-क्या योगभ्यास कर सकते हैं तो आज हम बात करने वाले हैं AVN और हिप जोई हमारी पूले के हट्टी में A-Vescular Necrosis की वजह से जो संटम्स आरे हैं जो इसको हम योगभ्यास से क्यते कंट्रोल कर सकते हैं इसके लिए आप सबसे पहले इस तरह से दौरों पैरों को फैला लीजे अब एक पैर को आप फोल्ट करेंगे दूसरे पैर के थाइस के ऊबर रखेंगे अब आपको इस तरह से गुटने को फोल्ट करना है बैक रहेगी अब पैर को आप एंड डाउं यह आपको कम से कम पांच बार करना है इसके बार आप इस तरह से पैर को पकड़ लीजे ठीक है और राइट आप इस तरह से पैर को पकड़ लीजे और लेफ्ट पैर को इस तरह से मूव करेंगे वान टू त्री पॉर पाइट नाइन टैं कम से कम दस बार आप इसको 20 से 25 बार ही कर सकते हैं आज पहला दिन है तो आप इसको कम से कम दस बार चुरूर करिए उसके बाद इस तरह से आप पैर को करिए और गुटने को और हीट गडे करिके थैट मेज्वी कर एड describe इस तरह से तरह समौ और इस तरह से अच्छ स्छाब पीद नाइ पार इस वान टो थे-स टेट पैर आपेक से कर देग्ड सीट आत डैं कर कीड़ू गर में बार, पार इस देटिय करें दो कर शलूं पार तो यह जो प्रोसेस मैंने आपको बताईए तीन योग अभ्यास यहीं सेम आपको दूसरे पैर से भी करना है देखिए इस तरह से दूसरे पैर को उपर रखेंगे अब डाउन पाँच पर करेंगे अब पैर को इस तरह से होज करेंगे अब राइप साइड एंदर लाइप साइड मूव करेंगे कम से कम दस पार पैर स्ट्रेट नेक्स स्ट्रेट यहीं लबी सांस लेते रहेंगे छोड़ते रहेंगे अब इस तरह से अपने खुटने को रोटेट करेंगे और हमारा साढ़ा ध्यान अपने इस हिप जॉइंट पर यह हमारा जो हिप जॉइंट होता है वह बॉल एंद सौकेट जॉइंट होता है हमारा जो ऐ होता है यह इस तरह से रोटेट होता है कि जिस तरह से एक लॉल एक शॉक्ट में रोटेट होती है तो हम इह है neck crosses की क्योंकि उस चगे पे खून का संचार नहीं पहुंच रहा है तो उसको बढ़ाता है तो इस तरह से रोडेट करेंगे one two three four five six seven eight nine ten एंटी क्लोग बाइस करेंगे one two three four five six seven eight nine ten दोर पैरों को सीधा कर देंगे अब हम दोरों पैरों को इस तरह से hold करेंगे दोनों हार से अपने पंचे पकड़ लेंगे त्ली आसन पर बैठेंगे अब खुटों को इस तरह से उपर की तरफ उठाएंगे और हमारा सारा ध्यान इनर थाय पे खूलेंगे जॉइंट पर अब दोरों पैरों को नीची की कि इस मुमेंट को में कम से कम पांच से दस बार करना है कि चाहरे पर किसी मुस्किराहत इसके बाद दोरों पैरों को सीजा छोड़ देंगे और कमपोटेबल पोजी से में पैक चाहेंगे तो आज मैंने आपको जो यह यह अभ्यास बताएंगे यह बहुत जरूरी है आप आज से ही करना स्टार्ट करतीजे अगर आपकी फैमली में किसी को यह बीमारी है तो उन्हीं भी कराना स्टार्ट करतीजे आप बीमारी किसी कुधी इसकी है अगर तो आपको आज से ही यह योग ब्यास करना सुरू कर देना है आपको बिल्कुर रिस्क नहीं लेना है अपनी लाइफ के साथ क्योंकि इसका और कोई ट्रीटमेंट बचता नहीं है सिर्फ हिप रिप्लेस्माइट तो अगर आप इस वीमारी से छोटी उम्रे में बचना चाहते हैं और रिप्लेस्मेंट नहीं कराना चाहते हैं अपने ज्वाइंट कर तो आज से ही आपको याई योग ब्यास करना सुरू कर देना पड़ेगा क्योंकि आज आप अपना हिप ज्वाइंट रिप्लेस कराएंगे कल आपको अपने शुर्डर ज्वाइंट की जरुद पड़ेगे फिर नी ज्वाइंट की फिर आइंट करकी आप कितने ज्वाइंट रिप्लेस कराएंगे इससे अच्छा है ना कि योग से अपने ज्वाइ झाल झाल